हम लोग एक्सरसाइज 3.3 करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है sine square pi by 6 plus cos square pi by 3 minus tan square pi by 4 equal to -1/2 हमको सिद्ध करना है। हम लोग जो वैल्यू याद रखेंगे वो 0, 30, 45, 60, 90, ये वैल्यू हम लोगों को याद रहेगा। बाकी सारे क्वेश्चन इसी के हेल्प से हो जाएंगे। तो साइन और कॉस, उसके बाद हम लोग जानते हैं जो tan होता है वो क्या होता है, साइन बटा कॉस, और tan का उल्टा हमारा क्या होता है, कॉट होता है, और कॉस का उल्टा हमारा सेक होता है, और साइन का उल्टा हमारा कोसेक होता है। तो अगर आपको साइन और कॉस का याद है तो बाकी जो है आप तुरंत ही निकाल लेंगे, ये सारे रटने की जरूरत नहीं है। 0 की वैल्यू क्या होती है, 0, और पाई बाई 6 यानी 30 डिग्री की वैल्यू हमारी क्या होती है 1/2, और पाई बाई 4 यानी 45 डिग्री की वैल्यू हमारी क्या होती है 1/√2, और 60 डिग्री यानी हमारा जो पाई बाई 3 होता है उसकी वैल्यू साइन की होती है √3/2, और फिर हमारा आता है पाई बाई 2 यानी 90 डिग्री, इसकी वैल्यू 1 होती है। और कॉस की वैल्यू उल्टा चलता है, ये 1 हो गया, √3/2, 1/√2, 1/2 और 0। तो इन्हीं वैल्यू की हेल्प से हम लोग क्वेश्चन करेंगे। तो हमारा जो लेफ्ट हैंड साइड हम लोग लेके चलते हैं, जो हमको लेफ्ट हैंड साइड है हमारा sine square pi by 6 plus cos square pi by 3 minus tan square pi by 4। Sine pi by 6 की वैल्यू क्या होती है 1/2, तो साइन स्क्वायर है तो 1/2 का हमारा क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, और कॉस पाई बाई 3 की वैल्यू हमारी क्या होती है √3/2, तो इसका हमारा होल स्क्वायर, और tan pi by 4, sine pi by 4 की वैल्यू 1/√2 और कॉस पाई बाई 4 की वैल्यू 1/√2, तो tan pi by 4 की वैल्यू 1 होती है। तो ये 1 का स्क्वायर ये हमारा हो गया 1/4 प्लस 3/4 माइनस 1, ये हो गया हमारा 4/4 माइनस 1। ये हम लोग जो है question sine 1/2 cos pi by 3, pi by 3 cos pi by 3 की वैल्यू 1/2, सॉरी ये हमारा जो है कॉस पाई बाई 3 हम लोगों का देखिए कॉस पाई बाई 3 हमारा कितना होता है 1/2, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा प्लस plus 1/2 का होल स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर। तो ये हमारा हो जाएगा 1/4 प्लस 1/4 माइनस 1, तो 1/4 1/4 2/4 माइनस 1, ये 1/2 माइनस 1 इक्वल टू माइनस 1/2। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें हमको जो वैल्यू हमको सारी याद रहती है उन्हीं वैल्यू का यूज किया गया है। ठीक है, sine square pi by 6, sine pi by 6 की वैल्यू क्या है हमारा, देखिए 1/2, तो ये 1/2 का whole square. Cos pi by 3 की वैल्यू क्या होती है 1/2, तो प्लस 1/2 का whole square minus tan pi by 4 की वैल्यू 1, तो 1/4 प्लस 1/4 माइनस 1, 2/4 माइनस 1, ये हमारा आ गया माइनस 1/2। ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। सेकेंड क्वेश्चन हम लोग करते हैं। Second question left hand side हम लोग पहले लिख लेते हैं। ये हमारा क्या है 2 sine square pi by 6 plus cosec in square 7 pi by 6 into cos square pi by 3। Sine pi by 6, sine pi by 6 की वैल्यू हमारी क्या होती है 1/2, तो ये हमारा 1/2 का होल स्क्वायर हो जाएगा। और 7 पाई बाई 6 आप देखिए हमारा क्या है, इसकी वैल्यू पाई से बड़ी है और हम लोग तो वैल्यू क्या पाई बाई 2 तक ही याद रखते हैं, तो इसको हम लोग लिख देंगे कोसेक 7 पाई बाई 6 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पाई से ज़्यादा है, तो देखिए कैसे हम लोग जो है चेंज करते हैं। हमको क्या लिखना है 7 पाई बाई 6 हमारा है, तो ये दिख रहा है हमारा कि पाई से ज़्यादा है, तो हम लोग इसको क्या लिख देते हैं पाई प्लस एक एक्स एंगल, तो यहाँ से एक्स हम लोग निकालेंगे तो 7 पाई बाई 6 माइनस पाई, तो एक्स बराबर हो जाएगा हमारा 7 पाई माइनस 6 पाई बाई 6, ये एक्स हमारा क्या हो गया पाई बाई 6, यानी 7 पाई बाई 6 को आप लिख सकते हैं pi plus pi by 6, pi plus pi by 6। तो हम लोग इसको क्या लिख दिया cosec square pi plus pi by 6 और cos pi by 3, cos pi by 3 की वैल्यू हमारी कितनी होती है, साइन पाई बाई 3 हमारा होता है, सॉरी साइन पाई बाई 6 हमारा होता है 1/2, ये सही है। कॉस पाई बाई 3 यानी कॉस 60 डिग्री, ये क्या होता है हमारा √3/2, तो ये हमारा हो जाएगा √3/2 का होल स्क्वायर। ये हमारा हो गया 2 इंटू 1/4 प्लस जो हमारा साइन पाई प्लस थीटा होता है वही हमारा कोसेक पाई प्लस एक्स होगा। तो हम लोग जानते हैं हमारा sine pi plus x, sine pi plus x हमारा क्या होता है माइनस साइन एक्स, Sine pi plus x हमारा क्या हो जाएगा, तो ये माइनस कोसेक हो जाएगा, क्योंकि साइन का उल्टा कोसेक होता है, तो जो साइन के लिए फार्मूला होता है वही कोसेक के लिए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा minus cosec square pi by 6 into √3/2 का होल स्क्वायर 3/4 हो गया। This equal to 1/2 और होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, और कोसेक पाई बाई 6 यानी कोसेक के जो है 30, तो साइन 30 की वैल्यू क्या होती है 1/2, तो कोसेक 30 की वैल्यू क्या हो जाएगी, अच्छा ये हमारा क्या है cosec pi by 6, cosec pi by 6, तो हमारा साइन पाई बाई 6 की वैल्यू क्या होती है 1/2, तो कोसेक पाई बाई 6 की वैल्यू क्या हो जाएगी 2, ये 2 का whole square into 3/4, 2 3/4 this equal to, ये 4 4 खत्म हो गया, 1/2 प्लस 3। तो हम लोगों ने क्या मिस्टेक किया, एक बार क्वेश्चन कंफर्म कर लेते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन हमारा है 2 sine square pi by 6 plus cosec square 7 pi by 6 into cos square pi by 3 equal to 3/2 लाना है। तो साइन पाई बाई 6 यानी 30 डिग्री 1/2 का होल स्क्वायर और कोसेक स्क्वायर 7 पाई बाई 6 को पाई प्लस पाई बाई 6 हम लोगों ने कर दिया, और कॉस स्क्वायर पाई बाई 3 यानी कॉस 60 डिग्री, ठीक है, साइन 60 ये हमारा हो जाएगा। साइन 60 की वैल्यू √3/2 होती है और इसकी वैल्यू होती है 1/2। कॉस 60 की वैल्यू जो है कॉस पाई बाई 3 या 60 की वैल्यू हमारी होती है क्या 1/2, तो ये हमारा क्या हो जाएगा 1/2 का होल स्क्वायर, तो ये हमारा हो जाएगा 1/4 1/4 और ये 4 4 खत्म हो गया, 1/2 plus 1 this equal to 3/2। तो 0 से 90 तक की वैल्यू का हम लोग केवल यूज कर रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन हम लोगों का हो गया। थर्ड क्वेश्चन भी सिमिलरली हम लोग करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड हमारा क्या है, cot square pi by 6 plus cosec 5 pi by 6 plus 3 tan square pi by 6। Cot pi by 6 की वैल्यू क्या होगी, यानी हम लोग जानना चाहते हैं कॉट 30 की वैल्यू, पाई बाई 6 का मतलब क्या होता है 30, तो कॉट 30 की वैल्यू, तो आपको साइन कास का अगर याद है तो निकाल सकते हैं। साइन 30 की वैल्यू क्या होती है 1/2 और कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है √3/2।
अगर कॉस का भी भूल जाएं तो sine 1 minus sine square theta, cos square theta होता है तो 1 माइनस 1/4 का अंडर रूट यानी √3/2। अब जो काट हमारा हो जाएगा कॉस अपान साइन, तो √3/2 upon 1/2 equal to क्या हो जाएगा √3। तो लिंक करके हम लोग याद रखते हैं, और क्योंकि शुरुआत में पूरा एक साथ याद होना थोड़ा सा आसान नहीं रहता, इसीलिए लिंक आप करके याद रखेंगे। तो कॉट स्क्वायर इसकी वैल्यू क्या हो गई हमारी √3 का होल स्क्वायर। अब ये देखिए कोसेक 5 पाई बाई 6 हमारा क्या है, ये पाई से छोटा है, तो 5 पाई बाई 6 को हम लोगों ने लिख दिया पाई से छोटा है तो पाई माइनस थीटा। अब लोग थीटा निकाल लें तो थीटा को इधर ले आए तो theta equal to pi minus 5 pi by 6, theta equal to 6 pi minus 5 pi by 6 equal to pi by 6। यानी कोसेक को हम लोग क्या लिख देते हैं, कोसेक 5 पाई बाई 6 की जगह pi minus pi by 6 plus 3 tan हमारा क्या है 30, tan 30, तो कॉट 30 की वैल्यू √3 है तो tan 30 की वैल्यू 1/√3 और ये स्क्वायर हो गया, √3 का स्क्वायर 3 हो गया। और कोसेक पाई माइनस थीटा हमारा वही होगा जो साइन पाई माइनस एक्स होता है, तो साइन पाई माइनस एक्स हमारा होता है साइन एक्स। जो पॉइंट हम लोग यूज किया करते हैं ये हम लोग इधर साइड में लिखा करते हैं कि कौन कौन सी चीज़ों का हम लोग यूज कर रहे हैं। तो साइन पाई माइनस एक्स हमारा होता है साइन एक्स, तो हमारा कोसेक पाई माइनस एक्स भी हमारा क्या हो जाएगा कोसेक एक्स। तो ये हमारा हो गया cosec pi by 6 plus 3 into 1/3, this equal to 3 plus 1, ये 1 हो गया, प्लस कोसेक पाई बाई 6 यानी कोसेक 30, तो साइन 30 की वैल्यू 1/2, तो कोसेक की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारा उसका उल्टा 2, तो 3 प्लस 4 प्लस 1 इक्वल टू 6। तो हम लोग क्या करेंगे, केवल 0 से पाई बाई 2 की वैल्यू का यूज करेंगे और जो बड़े एंगल आएंगे उसको हम लोग जो है पाई प्लस थीटा करके या पाई माइनस थीटा करके या pi by 2 plus theta करके या pi by 2 minus theta करके हम लोग रिड्यूस करके 0 से पाई बाई 2 में लाएंगे। ठीक है। अच्छा, ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन है। लेफ्ट हैंड साइड हमारा क्या है, 2 sine square 3 pi by 4 plus 2 cos square pi by 4 plus 2 sec square pi by 3। जो वैल्यूज हमारी जो है 0 से 90 के बीच में होगी उसकी वैल्यू तो हम लोग लिख लेंगे, लेकिन ये हमारा 3 पाई बाई 4 है, तो 3 पाई बाई 4 को आपको बदलना है। तो 3 पाई बाई 4 हम लोग जानते हैं कि ऊपर 3 है नीचे 4, तो ये हमारा क्या है पाई से एंगल छोटा है, तो इसको हम लोग क्या लिखते हैं पाई माइनस थीटा। तो हम लोग थीटा यहाँ से निकाल सकते हैं, थीटा को इधर लाएं तो theta equal to pi minus 3 pi by 4।
तो थीटा इक्वल टू हमारा क्या हो गया 4 pi minus 3 pi by 4, this equal to pi by 4। यानी 3 पाई बाई 4 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पाई माइनस पाई बाई 4। ठीक है, तो ये स्टेप कैसे किया जाता है बेसिक से बता रहे हैं कि पहले देखते हैं एंगल हमारा पाई से बड़ा है कि छोटा। अगर पाई से बड़ा होता तो पाई प्लस थीटा लिखते और थीटा की वैल्यू यहाँ से निकाल लेते। तो ये हमारा हो गया 2 sine square pi minus pi by 4 plus 2 cos square pi by 4 plus 2 sec square pi by 3। और साइन पाई माइनस एक्स हमारा ये फार्मूला यूज कर लेते हैं। साइन पाई माइनस एक्स अगर लिखा हो तो हम लोग उसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, साइन एक्स। तो ये हमारा हो जाएगा sine square pi by 4 plus 2 cos square pi by 4 plus 2 sec square pi by 3। Sine square pi by 4 यानी साइन 45 डिग्री की वैल्यू क्या होती है 1/√2 और 1/√2 का whole square. Cos pi by 4 का मतलब 1/√2 45 डिग्री, तो इसका स्क्वायर। और सेक ये पाई बाई 3 का मतलब 60, ठीक है। सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का। कॉस 60 होता है 1/2, तो सेक हमारा क्या हो जाएगा 2 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा 2 into 1/2 plus 2 into 1/2 plus 8, ये equal to 1 plus 1 plus 8 equal to 10। ये फोर्थ क्वेश्चन हम लोगों का हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन हम लोगों का है साइन 75 डिग्री की वैल्यू निकालनी है और tan 15 डिग्री की वैल्यू निकालनी है। और वही बेसिक एंगल जो हमारे होते हैं जी कि 0, 30, 45, 60, 90, यही वैल्यू हम लोगों को पता है। उसी का यूज करके हमको क्या निकालना है, पहला हम लोग निकालने जा रहे हैं पहला साइन 75 डिग्री, क्योंकि जो है सिंपल जो है मैथ का यूज करके ही हम लोगों ने 0, 30, 45, 60, 90 की वैल्यू निकाल ली थी। तो अब साइन 75 को हम लोग को दो एंगल में ऐसे ब्रेक करना है कि दोनों को जोड़ने या घटाने वाले एंगल की वैल्यू हमको पता हो, ठीक है। तो हम लोग साइन 75 को हम लोग अगर 45 प्लस 30 लिखें तो 45 की वैल्यू भी हमको पता है और 30 की वैल्यू भी पता है। बस यहाँ पे हमारा क्या फार्मूला यूज होगा, साइन एक्स प्लस वाई का फार्मूला। तो sine x plus y equal to हमारा क्या होता है, sine x cos y plus cos x sine y। बस ये फार्मूला हम लोग यूज कर दिए। तो साइन 75 बराबर हम लोगों ने लिखा साइन 75 डिग्री बराबर साइन 45 प्लस 30, और इसमें साइन 45 कॉस 30 प्लस कॉस 45 sine 30।
Sine 45 की वैल्यू 1/√2 और cos 30 की वैल्यू √3/2, cos 45 की वैल्यू 1/√2, sin 30 की वैल्यू 1/2। तो ये हमारा आ गया √3/2 √2 plus 1/2 √2 equal to √3 plus 1, हर बराबर है बाई 2 √2। ये हमारा आ गया √3 plus 1 by 2 √2। अब tan 15 की वैल्यू हमको निकालनी है, तो 15 को अब समझ में आ गया हो गया कि हम लोग क्या लिखते हैं, 45 माइनस 30। तो सेकंड हम लोग जो वैल्यू निकालेंगे tan 15 degree, क्योंकि 45 की 15 कहीं पे लिखा हो 15 डिग्री या 15 रुपये, तो ये 45 रुपये माइनस 30 रुपये लिख सकते हैं ना, वही तो आ रहा है 15। तो ये हम लोग क्या लिख देंगे, tan 45 degree minus tan 30 degree. उसके बाद में हम लोग tan x minus y का फार्मूला यूज कर लेंगे। Tan x minus y equal to tan x minus tan y upon 1 plus tan x into tan y। तो इससे हम लोग जब ओपन करेंगे इसको तो ये हमारा क्या हो जाएगा, tan 45 minus tan 30 बटा 1 प्लस tan 45 into tan 30। बस अब वैल्यू पुट करना है। tan 45 की वैल्यू क्या होती है, 1, और tan 30 क्या हो गया, sin 30 होता है 1/2 और cos 30 √3/2, तो ये क्या हो जाएगा 1/√3, 1 plus 1 into 1/√3, this equal to √3 minus 1 by √3 upon √3 plus 1 by √3, √3 √3 खत्म हो गया। ये हमारा आ गया √3 minus 1 by √3 plus 1। परिमेयकरण कर देंगे तो ऊपर हम लोग √3 माइनस 1 से और नीचे भी √3 माइनस 1 से गुणा कर देंगे, तो ऊपर √3 माइनस 1 का होल स्क्वायर यानी √3 का स्क्वायर, a minus B का होल स्क्वायर हम लोग लगा देंगे, और ये क्या हो जाएगा √3 का स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर, a plus B और a minus b, a square minus b square. तो √3 माइनस 1 का होल स्क्वायर ए स्क्वायर यानी √3 का square plus 1 square minus 2 √3 upon 3 minus 1, ये हमारा हो गया 2, ये 3 प्लस 1 4 हो गया, 2 कॉमन आ गया 4, तो ये 2 माइनस √3, नीचे से हमारा 2 कैंसिल हो गया। तो ये हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। तो जो ये वैल्यू आती है हमारी, जो जैसे ये यहाँ पे √3 माइनस 1 upon √3 plus 1 आ गया। तो इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, एक हम लोगों ने नाइन्थ में पढ़ा था परिमेयीकरण, √3 minus 1 upon √3 plus 1, क्योंकि जो हर है वो अपरिमेय संख्या है तो इसको परिमेय संख्या में बदलने के लिए इसी का कॉन्जुगेट यानी यहाँ पे प्लस है तो इसके माइनस से ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, तो √3 minus 1 into √3 minus 1 ऊपर वाला हो गया, ये हो गया √3 plus 1 into √3 minus 1। तो a plus b a minus b, तो a square minus b square नीचे हो गया और a minus b into a minus b a minus b का होल स्क्वायर, तो √3 माइनस 1 का होल स्क्वायर, तो ये a minus B का whole square a square plus b square minus 2ab, तो √3 का स्क्वायर प्लस 1 का square minus 2 into 1 into √3 upon 3 का स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर 2, ये 3 प्लस 1 4 हो गया, 4 माइनस 2 √3, तो ऊपर से 2 कॉमन लेंगे तो 2 माइनस √3 और ऊपर नीचे का 2 कैंसिल हो गया।